तकरीबन पाँच में एक बच्चा caesarean से पैदा होता है, जिनमें से दो तिहाई अनपेक्षित होते हैं। अगर आप caesarean की उम्मीद ना भी कर रही हों, आपको ये फ़िल्म लाभदायक लगेगी। आपकी डिलीवरी की सुबह आपको चेक इन किया जाएगा और फिर आपको गाउन और दबाव वाले मोजे पहनाए जाएँगे। आपके पति को भी theatre में डालने वाले कपड़े दिए जाएँगे। जब आप ऑपरेशन theatre में आएँगी तो आप उस टीम से मिलेंगी जो आपका ध्यान रखेंगी। इस टीम के सभी सदस्य आपको और आपके बच्चे को आरामदायक और सुरक्षित रखेंगे। आपके एनीस्थेटिस्ट आपकी हाथ में एक पतली प्लास्टिक की ट्यूब जिसका कि नाम कैनुला है डालेंगे। इसके द्वारा आपको जल और दवाइयाँ दी जा सकती हैं। ऑपरेशन के दौरान आपकी दिल की धड़कन, ब्लड प्रेशर और ऑक्सीजन को जांचा जाएगा। आप अपनी गाउन को ऐसे डाल सकती हैं ताकि जैसे ही बच्चा पैदा हो आप उसे अपनी छाती से लगा लें। ज़्यादातर माएँ अपने बच्चे के जन्म का पूरा अनुभव करना चाहती हैं, इसीलिए spinal एक लोकप्रिय किस्म का एनेस्थेटिक है। इसमें एनीस्थेटिस्ट आपके पीठ के नीचे के भाग में एक पतली सुई लगाकर दर्द हटाने वाली दवाई देंगे। ये आपके और आपके बच्चे के लिए पूरी तरीके से सुरक्षित है। हो सकता है आपका caesarean सेक्शन लेबर के दौरान हो और अगर आपने पहले से ही एपिड्यूरल लगाया हो तो इसी प्लास्टिक ट्यूब को दवाई देने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। spinal या तो बैठ के या किनारे में लेट कर लगाया जाता है। आपकी पीठ को एक ठंडे सॉल्यूशन से साफ किया जाएगा और फिर एक पतली सुई का इस्तेमाल किया जाएगा जिससे आपकी त्वचा नम हो जाएगी। फिर spinal की नीडल के दौरान हो सकता है आप पीठ में कुछ प्रेशर महसूस करें। अगर किसी टांग में झंझनाहट सी महसूस हो तो अपने एनीस्थेटिस्ट को बताएँ। जब आपकी spinal का पूरा असर हो जाएगा तो आपके शरीर का नीचे का भाग कुछ गर्म महसूस होने लगेगा, जैसे कि आप किसी गर्म सीट पर बैठी हों। आपका पेट और टांगें कुछ अजीब सी महसूस होंगी और आपके एनीस्थेटिस्ट इसे एक ठंडा स्प्रे यूज़ करके पूरा चेक करेंगे। कुछ किस्सों में caesarean की ज़रूरत शीघ्रता से होती है। ऐसे में जनरल एनेस्थीसिया की ज़रूरत पड़ती है। ये तब भी इस्तेमाल किया जा सकता है जब आपके लिए एपिड्यूरल और spinal सही ना हो या फिर आप चाहती हों कि आपको सुलाया जाए। ऐसे में आपके पति को एक अलग कमरे में रखा जाएगा और आपके जागने तक आपकी मिडवाइफ आपके बच्चे का ध्यान रखेंगी।
आपकी और आपके बच्चे की सुरक्षा हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है और हम ये पूरी कोशिश करेंगे कि आप हर चीज़ को अच्छे से समझें। एनेस्थेटिक के दौरान आपकी मिडवाइफ मूत्र के स्थान पर एक पतली प्लास्टिक की ट्यूब डालेंगी और इन्फेक्शन कम करने के लिए आपको दवाई भी देंगी। एनेस्थीसिया के वजह से आपका ब्लड प्रेशर या रक्त का दबाव कम हो सकता है, जिससे कि आपको उल्टी महसूस हो सकती है। ऐसा होने पे आपको दवाई दी जाएगी। Caesarean सेक्शन के दौरान आपको पेट में कुछ दबाव या खिंचाई सी महसूस हो सकती है। अगर ये आपको असुविधाजनक लगे तो अपने अनीस्थेटिस्ट को बताएँ और वो आपको इसके लिए दवाई दे सकते हैं या फिर आपको जनरल एनेस्थीसिया की ज़रूरत पड़ सकती है। आपके बच्चे के पैदा होने के बाद अगर सब ठीक हो तो आप अपने बच्चे को गोद में ले पाएँगी। आपको ऐसी दवाइयाँ दी जाएँगी ताकि गर्भाशय से रक्त की ज़्यादा हानि ना हो और दर्द भी कम हो। ऑपरेशन के बाद आधे घंटे के लिए आपकी और आपकी बच्चे की रिकवरी में निगरानी की जाएगी। इस समय आप खा और पी भी सकती हैं और चाहें तो स्तनपान भी प्रारंभ कर सकती हैं। जब आपकी सब जांचें साधारण हो जाएँ तो आपको वार्ड भेजा जाएगा। आप दर्द बंद करने की दवाइयों को निरंतर आधार से लेती रहें। अगर आपका ऑपरेशन प्लान था तो हो सकता है आप उसी दिन कुछ घंटों के बाद बिस्तर से बाहर निकल पाएँ। अलग अलग समय पे आपके हाथ की प्लास्टिक की ट्यूब और मूत्र के कैथेटर को निकाला जाएगा। जब आपका बच्चा ठीक से दूध पीने लगे और आपका दर्द कम हो तो आप घर जाने का सोच सकती हैं। आपको और दवाइयाँ दी जाएँगी, जैसे कि रक्त को पतला करने के लिए और आयरन टैबलेट्स। हमें पूरी उम्मीद है कि आपको इस फ़िल्म से लाभ होगा।